टेंथ क्लास की maths में अच्छे मार्क्स लाने के बाद आपका एटीट्यूड, लेकिन इलेवेंथ क्लास की maths देखने के बाद आपका हाल।
ये धोखा ये सरासर ना इंसाफी मैं नहीं लड़ूँगा इसके साथ।
बिल्कुल यही हुआ था मेरे साथ भी। टेंथ तक मेरा maths फेवरेट सब्जेक्ट बन चुका था। बोर्ड एग्जाम में 95 प्लस लेकर आया। कॉन्फिडेंस बिल्कुल पीक पर था कि अब 11th में जाऊंगा, धुएं उड़ाऊंगा maths के अंदर भी। लेकिन जैसे ही 11th क्लास की बुक मेरे हाथ में आई, मैंने इसके चैप्टर पे नजर मारी, मेरी आंखें फटी की फटी रह गई कि भैया ये क्या हो गया, एकदम से वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, हालात बदल गए। टेंथ में जो मैं maths पढ़ के आया था, टेंथ के जो मैंने चैप्टर पढ़े थे, ऐसा कुछ भी इसके अंदर नहीं है। ये कौन सी गणित आ गई, कुछ तो सेम होना चाहिए ना। यहां पर बच्चों के तोते उड़ जाते हैं। इसीलिए आज की ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूं खास, ताकि आपको आपके तोते उड़ने से बचा सकूं। जी हाँ, क्यों 11th की maths इतनी डिफरेंस है, कैसे इसका सामना करना है, कैसे इसके कॉन्सेप्ट को समझना है, क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, यही सारी बहुत इंपॉर्टेंट बातें, प्रैक्टिकल लाइफ से जुड़ी बातें अपने एक्सपीरियंस से मैं आपको शेयर करने वाला हूं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए बन जाती है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट चैनल Dear Sir में। सबसे पहले नजर मारते हैं दोनों ही क्लास के चैप्टर्स पे। यहां से मैं कुछ चीजें आपको निकाल के देने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट। आप क्या पढ़कर आए हैं टेंथ क्लास में? आपने रियल नंबर पढ़ा है, polynomial, pair of linear equation, arithmetic progression, trigonometry का इंट्रोडक्शन पढ़ा आपने, सर्कल पढ़ा, कंस्ट्रक्शन, एरियाज पढ़े, सरफेस एरिया वॉल्यूम और प्रोबेबिलिटी वगैरह पढ़ी, ये आपने पढ़ लिया है। अब 11th क्लास के चैप्टर्स पे नजर मारो। sets हैं, relation and function, mathematical induction यहां पर आप देख सकते हैं, complex number, linear inequalities, binomial theorem, sequence series, conic section. भैया कुछ तो सेम हो, सब कुछ ही अलग है। यहाँ पर नए नए नाम देखने को मिल रहे हैं, नई नई चीजें, लिमिट्स एंड डेरिवेटिव, क्या है ये चीजें। तो भैया अगर मैं ये बात कहूं तो बिल्कुल गलत नहीं होगी कि टेंथ क्लास की जो maths अब तक आप पढ़कर आए हैं सबको पीछे छोड़ दीजिए। जी हाँ, ये बात बिल्कुल गलत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अब से जब से आपने 11th क्लास पे एंट्री ले ली, आप maths की एक नई दुनिया में प्रवेश कर रहे हैं, maths की एक नई दुनिया के अंदर आप एंट्री ले रहे हैं। जी हाँ, हालांकि आपको ये दिख रहा होगा प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स सेम है, लेकिन यहां पर इसको करने का तरीका बहुत अलग है, इसीलिए इसको भी डिफरेंट ही मानेंगे। बट ऐसा नहीं है कि ये सारी maths आपकी बेकार हो गई दस साल की, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
यहां पर इनके अंदर ही डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ये पुराने कॉन्सेप्ट यूज होंगे, लेकिन अब डायरेक्ट लिंक आपका खत्म हो चुका है। ठीक है जी, ये बिल्कुल एक नई दुनिया में आप जा रहे हैं। अब इस दुनिया में महारत हासिल करनी है अगर, कामयाबी पानी है अगर, तो आपको क्या चाहिए? आपको बढ़ानी पड़ेगी, ध्यान से सुन लो कान खोल के, क्या बढ़ानी पड़ेगी? आपको अपनी इमेजिनेशन स्किल्स बढ़ानी पड़ेगी, आपको अपनी सोचने की, इमेजिन करने की क्षमता को बढ़ाना पड़ेगा। यहां पर जो चैप्टर थे वो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली अप्लाई होते थे रियल लाइफ के अंदर, देख सकते थे आप। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम निकाल रहे हो, आपने देख लिया कोई डब्बा है, डब्बा दिखता है, ठीक है, सब कुछ निकालना है, टोटल सरफेस एरिया निकाल दो, उसके अंदर कितना सामान आएगा वॉल्यूम निकाल दो, तो आप देख सकते थे चीजें प्रैक्टिकली करके देख सकते थे। मैंने दिखाया भी है आपको। ट्रिग्नोमेट्री है, टावर दिख रहा है, एंगल देख सकते हो, नाप सकते हो, ऊंचाई निकाल सकते हो, प्रैक्टिकली सब कुछ पॉसिबल है। लेकिन यहां के चैप्टर्स में इमेजिनेशन करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा दिमाग में ही। कोनिक सेक्शन है, प्लेन ने काट दिया, क्या बना, हाइपरबोला बना या पैराबोला बना, कैसे फॉर्मूला बनेगा, कितना कर्व है, क्या सोचने का काम ज्यादा है यहां पर। तो इसीलिए अगर 11th में महारत हासिल करनी है, कामयाबी पानी है, अपनी इमेजिनेशन स्किल बढ़ा लो। आपकी कामयाबी के रास्ते में, आपके सपनों को पूरा करने में जो आपकी मदद करे, लगे हाथों में एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में भी आपको बता देता हूं जिसका नाम है infinity learn by Shri Chaitanya. दोस्तों ये वही श्री चैतन्य है जिन्होंने लास्ट ईयर हिस्ट्री क्रिएट की with AIR rank 1 in NEET JEE and JEE advance. और अगर इस साल की बात करूं तो इस साल भी Infinity Learn के स्टूडेंट ने JEE मेन सीजन 1 में बेहतरीन परफॉर्म किया है, आप यहां पे देख भी सकते हैं। दोस्तों अगर इस साल की बात करूं तो 20% स्टूडेंट जो इनके एनरोल्ड हैं वो टॉप कॉलेजेस में जाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, और उसमें से 10% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी 99 परसेंटाइल और उससे भी ज्यादा उन्होंने स्कोर किया है। अब Infinity Learn के बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अब ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही जगह पर आपके लिए मौजूद है, आपको जहां बेहतर लगे वहां से आप इनके साथ कनेक्शन बना सकते हैं। तो जाइए इनकी वेबसाइट पर, जिसका लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए दिया है। अगर आप NEET JEE या JEE ADVANCE की तैयारी भी अभी से लेकर चलना चाहते हैं, बढ़िया से करना चाहते हैं, तो इलेवन ट्वेल्थ के साथ साथ यहां पर आपका एक पूरा का पूरा तरीके से सिस्टमेटिक पढ़ाई हो जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, इनके offers वगैरह हैं, जो भी चीजें हैं सब कुछ वहां पर दे रखी है, आप जरूर विजिट करें, अपनी फ्यूचर प्लानिंग अभी से करके चलें ताकि आपको आगे जाकर बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करना पड़े, ना ही आपका साल बर्बाद हो। अभी से आप चीजों को लेकर चलें, तो इसीलिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जरूर चेकआउट करके चेक कर लेना, एडमिशन offers वगैरह जो भी चीजें चल रही हैं सब कुछ। तो अब मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको अपनी इमेजिनेशन पावर को बढ़ाना है। Never fear because dear sir is here. कैसे आपको maths इंप्रूव करनी है, 11th क्लास की maths को कैसे आसानी से सीखना है, ये मैं आपको बताने वाला हूं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ और सिर्फ जाना है यूट्यूब पर। जी हाँ, जहां पर आप ये video देख रहे हैं आपको वहीं पर आना है और आपको अपने प्यारे चैनल Dear Sir पर आ जाना है, या फिर आपको डायरेक्ट सर्च करना है class 11th maths dear sir playlist. क्या सर्च करना है? क्लास 11वीं की गणित बाय Dear Sir या फिर Dear Sir प्लेलिस्ट करके आप इसको जब सर्च करेंगे तो आपके सामने एक प्लेलिस्ट मिलेगी, ये वाली, जहां पर आप देख रहे हैं व्यू फुल प्लेलिस्ट। इस पे आप क्लिक कर देना और फिर आप पहुंच जाएंगे उसके बाद किस पर, उसके बाद आप पहुंच जाएंगे यहां पर। यहां पर पूरी आपके लिए प्लेलिस्ट है, चैप्टर वाइज मैंने 11th क्लास के चैप्टर बना रखे हैं। ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जो बच्चे टेंथ पास किए हैं अभी इसी साल, वो मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं मेरी पोस्ट के ऊपर कि सर 11th क्लास की maths कब पढ़ाओगे, कब चैप्टर्स करवाओगे। तो भैया ध्यान से सुन लो क्या करना है। पहला चैप्टर आपका सेट से पढ़ा रखा है, आठ मिलियन व्यूज, अस्सी लाख व्यूज, यूट्यूब पर देखा जाने वाला सेट का सबसे बड़ा चैप्टर, सबसे ज्यादा व्यूज वाला चैप्टर। तो सेट यहां से देख लेना आप। पहले चैप्टर से शुरू करोगे, एक साथ तो सारे पढ़ नहीं डालोगे, तो भैया सेट चैप्टर यहां पर है। class 11 सारा आपका चैप्टर कंप्लीट, एक्सरसाइज भी है, क्वेश्चन भी है, ये देखना। और कॉन्सेप्ट मैंने इतने बढ़िया तरीके से समझाया है कि ये मेरा भरोसा है कि आपकी इमेजिनेशन पावर बढ़ जाएगी। कैसे बढ़ जाएगी, मैं आपको एक एग्जांपल भी दिखा देता हूं। मैंने चैप्टर रटवाए नहीं है, आपको सोचवाए नहीं है कि भैया सोचो ऐसा होगा, ये इसमें मिलेगा, नहीं नहीं, मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया है। मतलब जो टेंथ क्लास वाली चीजें थी ना, वही चीजें मैंने यहाँ पर आपको प्रेजेंट करने की कोशिश की है, एनिमेशन से, अपने रियल लाइफ एग्जाम्पल उठा के, उनसे कहानियां बना के मैंने यहाँ पर आपको 11th क्लास के चैप्टर सिखाए हैं। sets हो गया, रिलेशन एंड फंक्शन हो गया, दूसरे चैप्टर। तो जब आप कहानी देखकर चैप्टर को समझोगे ना, तो ये चैप्टर भी आपको बिल्कुल वैसे ही लगेंगे जैसे आपको टेंथ क्लास के चैप्टर लगने वाले थे या फिर लगे थे।
क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
ये बात है, ये मजेदारी है इस प्लेलिस्ट की। तो सेट चैप्टर करवा रखा है, उसके बाद दूसरा आपका रिलेशन एंड फंक्शन है वो करवा रखा है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन करवा रखा है, दो पार्ट में है, प्रूफ that करने वाले सवाल यहाँ पे भी आते हैं 11th क्लास में, थोड़े बड़े बड़े होते हैं, मुश्किल होते हैं, तो उसकी अलग से वीडियो बना रखी है, ये भी मिलियन पार है आपकी, ठीक है जी, देख सकते हैं। बायनोमियल थ्योरम है, सीक्वेंस एंड सीरीज है, ये आपका ट्वेल्थ क्लास वालों का है, इनवर्स वाला, ये आपका, इसको रहने दो भी 11th क्लास वालों, ट्वेल्थ वाले आप देख सकते हैं, स्ट्रेट लाइन है। तो ये चैप्टर मोटे मोटे मैंने आपको पांच छह करवा रखे हैं जो शुरू में आपको पढ़ने हैं। अब इनके अलावा जो चैप्टर आपके रह गए, कोनिक सेक्शन हो गया, सीक्वेंस एंड सीरीज हो गया, लिमिट एंड डेरिवेटिव हो गया, ये सारे चैप्टर मैं आपको करवाऊंगा। जी हाँ, जो वादा किया है वो पूरा करूंगा। 11th क्लास के चैप्टर आपको पूरे मिलेंगे, लेकिन अभी से डिमांड मत करो कि सर कोनिक सेक्शन, अबे भाई पहले ये तो कर लो, शुरुआत तो करो, कि एक साथ ही सारे पढ़ डालोगे नहीं ना, पहले शुरुआत करो, सेट चैप्टर पढ़ो, अच्छे से समझो, यहाँ टाइम दो, यहाँ टाइम दो, इनको समझते हुए चलो, इनके सवाल करो, प्रैक्टिस करो, इनको पक्का करो। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपको आगे के चैप्टर इसी प्लेलिस्ट में जुड़ के जुड़े हुए दिख जाएंगे। जी हाँ, ये मजेदारी है। तो 11th क्लास में अगर आप आए हैं और अपनी maths को हलवा बनाना चाहते हैं तो आ जाइए मेरे पास, maths को हलवा बना दूंगा। बहुत ही तगड़े कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पर सिखाए हैं और इस साल भी ऐसे ही एनिमेशन करके, ग्रीन स्क्रीन यूज करके, वीएफएक्स यूज करके, स्टोरीज बना के, प्रैक्टिकल करके आपको पढ़ाऊंगा।
मजा पूरा आपको दिलाऊंगा 11th क्लास के अंदर भी, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगी। दुनिया अलग है लेकिन आप इस दुनिया के हीरो हैं, आप इस पिक्चर के हीरो हैं। जी हाँ, बस मेरे साथ आपको सीखना है। ऑल राइट, तो फटाफट से सभी टेंथ क्लास के बच्चे जो अब 11th क्लास में आ चुके हैं, इस video को अपने सारे ही दोस्तों में शेयर कर जो, जो भी 11th क्लास में आए हैं और maths को देखकर वो घबरा रहे हैं कि भैया कैसे होगा क्या होगा, सब कुछ होगा यहाँ होगा। कौन कराएगा? आपके अपने Dear Sir कराएंगे। जी हाँ, तो इसीलिए जुड़ जाइए, video को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचा दीजिए। और Infinity Learn के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप JEE NEET की तैयारी करना चाहते हैं तो भैया इनकी वेबसाइट पे जाइए Infinity Learn की, आपके लिए अमेजिंग एंड एक्साइटिंग offers हैं, उन offers को ज़रूर विजिट कीजिए और वहां पर अगर आप चाहें तो एनरोल कीजिए। अगर आप अभी से तैयारी करके चलना चाहते हैं तो एक बार उनकी वेबसाइट पर भी ज़रूर विजिट करना, लिंक उनका भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बहुत जल्द आऊंगा एक और नई video के साथ, जब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ। जय हिंद।